हेलो गाइज, आपका स्वागत है द pharmacist world में। आज मैं आया हूं आपके लिए एक नया टॉपिक जो कि आपको बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा और बहुत लोगों के बीच में ये बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग है डॉक्टर प्रीफिक्स को लेकर। तो आज आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। इससे पहले कि आप डाउट क्लियर करें, सबसे पहले आप चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर करना ना भूलें, जिसके कारण आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं डॉक्टर प्रीफिक्स के बारे में। डॉक्टर टाइटल क्या होता है और डॉक्टर टाइटल किसको मिला है और डॉक्टर टाइटल का क्या मतलब है, आज सब चीज जानेंगे एक ब्रीफ में और एक इंट्रोडक्शन जो कि बहुत ही ज्यादा बेनिफिट होगा I hope आपके लिए। तो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग देखते हैं डॉक्टर टाइटल के बारे में। तो देखिए, डॉक्टर टाइटल का मतलब है क्या और इसका यूज क्यों किया जाता है। तो देखिए, डॉक्टर टाइटल जो है ना, आप ध्यान से देखिए तो एडजेक्टिव नाउन जो होता है लेटिन वर्ड से लिया गया है, जिसका मतलब होता है डो D O C E R E, ठीक है। ये ध्यान से देखिएगा, डोसियर मतलब कि टू टीच, ठीक है। अब देखिए, जब तेरह सेंचुरी में यूरोप ने सबसे पहले इसको जो एकेडमिक टाइटल में इसका यूज करना शुरू किया था, एकेडमिक टाइटल में, पहले हम लोग क्लिनिकल टाइटल में इसका यूज नहीं करते थे, तो एकेडमिक टाइटल में जो है यूरोपियन यूनियन जो थी ये इसका यूज करती थी, थर्टी सेंचुरी में सबसे पहले यूज किया था। और अब बात करें तो ये, ये जो डॉक्टरेट अवार्ड जो था सबसे पहले जो था आपका university of Bologna, university of Paris, यहाँ पे स्टार्ट हुआ था सबसे पहले। अब देखिए ये क्या हुआ, धीरे धीरे जो है ना इसका यूज जो है यूरोपियन यूनिवर्सिटी के स्थापित होने के बाद भी डॉक्टर वर्ड दुनिया भर में फैलने लगा, ठीक है, क्योंकि लोगों को लगा कि बहुत ही ज्यादा एक ऑनरेबल चीज मिल रही है और जिसके कारण कि हमारा जो है सोसाइटी में हमारा जो है एक अलग पहचान हो जाती है, तो इस कारण जो है इसका यूज होने लगा। तो सबसे पहले हम लोग को आज पता चला है कि ये इसका यूज हम लोग एकेडमिक में सबसे पहले करते हैं, ठीक है। अब देखिए उसके जो एकेडमिक में मतलब कौन से एकेडमिक, जो कि पीएचडी होल्डर्स होते हैं वो यूज इसका करते हैं, ठीक है, उनको डॉक्टर उपाधि दी जाती है, ठीक है। तो ये सब चीजें हम लोग देख सकते हैं। और बात करें तो फिर बाद में इसका यूज जो है मेडिकल प्रैक्टिशनर जो थे वो भी यूज करने लगे, जो कि एमबीबीएस होल्डर थे, ठीक है गाइस। एमबीबीएस, देखिए एमबीबीएस जो है मेडिकल साइंस जो है एकदम मॉडर्न साइंस है, ठीक है, ये लेटेस्ट साइंस है, इसका कोई भी एंशिएंट साइंस से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। इसको जो है एक मॉडर्न थीसिस पे ही डेवलप किया गया था। देखिए जो आप बीएमएस देखते हैं, ठीक है, बीएमएस जो होते हैं वो वैद्य होते हैं, ठीक है। फिर आप बीयूएमएस देखते होंगे, ये हकीम होते हैं, ठीक है गाइस। तो ये डॉक्टर प्रीफिक्स ये भी यूज नहीं करते थे। आज भी आप देख लीजिए बहुत सारे बीएमएस डॉक्टर है जो हैं अपने आगे बीईडी का यूज करते हैं, वैद्य का यूज करते हैं, अपने क्या नाम है अपने कोर्स को रिप्रेजेंट करते हैं, अपने जो प्योरिटी है आयुर्वेदा को उसको रिप्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं कि देखिए हम वैद्य हैं, हम कोई भी जो डॉक्टर यूज नहीं करते हैं, पर समय के साथ सबका अलग अलग सोच है, ठीक है, उसको हम लोग क्या कहें उसको बदल हम लोग नहीं सकते, तो सबका अलग अलग चीजें रिप्रेजेंट करने का तरीका, तो डॉक्टर उपाधि ऐसे दी जाती है। बहुत लोग सोचते हैं कि एक जो है मेडिकल प्रैक्टिशनर जो डॉक्टर हो सकता है, ठीक है, और डॉक्टर उपाधि का अलग अलग सबका व्यू पॉइंट है, इसके ऊपर बहुत बड़ी एक हिस्ट्री भी है, ठीक है, उसके ऊपर हम लोग नहीं जाएंगे। बस आज के लिए हम छोटा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन आपको बताएं कि ये डॉक्टर उपाधि होती क्या है, किसको दी जाती है, बाद में इसका यूज जो है सब लोग यूज करने लगे पीएचडी में और उसके बाद क्लिनिकल यूज करने लगे। अब देखिए इंडिया में बात करेंगे हम डायरेक्ट, इंडिया में किसको किसको डॉक्टर उपाधि दी जाती है, ठीक है। तो हम एलोपैथिक साइंस की पहले बात कर लें, एलोपैथिक में किसको किसको दी जाती है। देखिए एलोपैथिक साइंस में आप अच्छे जानते हैं कि MinistryofHealthandFamilyWelfare, ठीक है, ये GovernmentofIndia की एक मिनिस्ट्री है स्वास्थ्य की, ठीक है, हेल्थ की। उसके अंदर डिफरेंट टाइप की काउंसिल चलती है, जैसे NMC national medical commission, PCI, DCI dental council of India, INC Indian nursing council, Pharmacy_Council_of_India, जैसे बता दिया। उसके अंदर सारे बहुत सारे कोर्स इनके खुद के चलते हैं, जैसे एनएमसी की एमबीबीएस हो गई, PCI की B Pharm, D Pharm, Pharm D, ठीक है, डीसीआई की बीडीएस, ठीक है, आ, फिर क्या नाम है कि आईएनसी की बीएससी नर्सिंग, जीएनएम, ठीक है। तो ऐसे कोर्सेज इनके चलते हैं जो कि हेल्थ केयर रिलेटेड कोर्सेज हैं इनकी। तो इसमें एलोपैथिक, ये देखिए MinistryofHealth पूर्ण रूप से एलोपैथिक साइंस पे डिपेंड साइंस है, ठीक है। तो इनमें जो है इनके जो कोर्स होते हैं, जैसे कि हम medical practitioner, registered medical practitioner की बात करें तो एलोपैथिक साइंस में जो एमबीबीएस होते हैं उनको जो है डॉक्टर की उपाधि दी जाती है आज के समय इंडिया में। फिर डेंटल प्रैक्टिशनर जो हो गए, बीडीएस हो गए, उनको भी जो है डॉक्टर की उपाधि दी जाती है इंडिया में, डेंटिस्ट को भी। तो ये हो गए फिजिशियन, ठीक है, ये हो गए डेंटिस्ट। और फार्मेसी प्रैक्टिस में बात की जाए तो जो Pharm D होल्डर्स होते हैं, ठीक है, उनको जो है डॉक्टर की उपाधि दी जाती है इंडिया में, ठीक है, डॉक्टर ऑफ फार्मेसी जिनको कहते हैं। तो ठीक है, हमने किसको देखा, मेडिकल प्रैक्टिशनर मैंने मेडिकल साइंस में, डेंटल साइंस में डेंटल प्रैक्टिशनर को, और फार्मेसी में फार्मेसी प्रैक्टिस को देखा, फार्मडीज को देखा कि उनको जो है डॉक्टर की उपाधि दी जाती है इंडिया में एलोपैथिक में। फिर बात करें आयुष में, तो आयुष में जो है डॉक्टर की उपाधि जाती है आयुष डॉक्टरों को। आयुष डॉक्टरों का मतलब होता है आयुर्वेदा, ठीक है, योगा, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथिक, ठीक है। ये जो होते हैं आयुर्वेदिक डॉक्टर, योगा डॉक्टर हो गए, यूनानी डॉक्टर हो गए, सिद्धा डॉक्टर हो गए, जैसे क्या B M S, B H M S, ठीक है, बी यू एम एस, ठीक है, ये सब डॉक्टर जो होते हैं, या बी एस एम एस, तो ये सब डॉक्टर को जो है डॉक्टर की उपाधि दी जाती है इंडिया में, ठीक है। आप ये कहेंगे कि सर कहाँ पर इसका नोटिफिकेशन है, देखिए नोटिफिकेशन आपको स्क्रीन पे शो कर रहा होगा 2018 का सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट भी रहा था बहुत सारा, और ऊपर से जो है मिनिस्ट्री ने साफ क्लियर किया था कि हम डॉक्टर उपाधि जो है क्लिनिकल प्रैक्टिशनर को हम देते हैं, तो इस कारण जो है इनको जो है डॉक्टर उपाधि दी गई। और आप Pharm D का तो कोर्स जानते हैं 2019 का, जिसमें PCI ने पूर्ण रूप से क्लियर कर दिया था कि Pharm D as a doctor है, ठीक है, उनको डॉक्टर उपाधि दी जाएगी। अब देखिए पीएचडी, पीएचडी को भी जो है डॉक्टर की उपाधि दी जाती है। अब यहाँ पे देखिए बीपीटी का आप देख रहे होंगे, ठीक है, इसको दूसरे कलर से कर दे रहा हूँ। बीपीटी में बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी है, ठीक है, आज भी ना सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कहीं भी, ना इनकी इनकी काउंसिल अभी तक तो कोई क्लियर नहीं है अल्टरनेटिव मेडिसिन की, ठीक है, अल्टरनेटिव मेडिसिन कर रहे हैं, एलाइड हेल्थ केयर की। तो यहाँ पर अभी इसके ऊपर बहुत सारे डाउट्स हैं कि डॉक्टर उपाधि कौन देता है, ठीक है, अभी तक कौन नहीं देता है इनको। जैसे देने के लिए इनकी जो काउंसिल्स हैं, ठीक है, इनकी एनएमसी है, इनकी डीसीआई है, इनकी PCI है, आयुष के आयुष मंत्रालय खुद की है, ठीक है, तो ये सब डॉक्टर उपाधि देती हैं, पर इनका क्या, तो इसका सबसे बड़ा डाउट है आज के समय। और बहुत सारे आईएमए द्वारा अपोज भी की जाती है, बहुत सारे जो बीपीटी होल्डर्स होते हैं डॉक्टर उपाधि लिखते हैं, तो इनका अब क्या केस है, इसके ऊपर बहुत सारी चीजें हैं। और इसके ऊपर अभी गवर्नमेंट का कोई डॉक्टर प्रीफिक्स को लेकर रूल भी नहीं बना है कि आखिर कोई डॉक्टर उपाधि कैसे लिख सकता है। ऐसे देखा जाए तो झोला छाप भी लिखते हैं खुलेआम, तो उसको क्या किया जा सकता है। पर यहाँ पर बात आती है कि आपको क्या है कि जो गवर्नमेंट अप्रूवल होती है उसका एक अलग ही जज्बा होता है और अलग ही रोब होता है, ठीक है गाइस। तो ये सब चीज़ें हम लोग के सामने देखने को मिल जाती हैं। तो इसके ऊपर यदि आपको कहीं भी इसका नोटिफिकेशन हो GovernmentofIndia के द्वारा, तो हम यदि आ, इस पर आप सेंड कर सकते हैं the pharmacist world at the rate Gmail dot com. वहाँ पे मैं इसके ऊपर फिर क्लियर आपको कर दूंगा, पर मुझे अभी तक किसी का बीपीटी का नहीं मिला आज तक डॉक्टर उपाधि को लेकर। फिर बात करें तो यहाँ पर डॉक्टर प्रीफिक्स का जो है मैंने बहुत सारी चीज़ें आपको बता दिया। और parliament में भी देखिए इसका जो है क्लियर हो चुका है डॉक्टर प्रीफिक्स का, ठीक है। Health मिनिस्ट्री ने भी इसको क्लियर किया था 2018 में, जैसे मैंने बता रखा है, ठीक है, कि डॉक्टर प्रीफिक्स किसको मिलेगा। तो इंडिया में अभी तक इन्हीं लोगों को जो है डॉक्टर उपाधि दी जाती है। और फिलहाल और पीएचडी देखिए गाइस, पीएचडी, ठीक है, और दूसरे जो डॉक्टर प्रीफिक्स होते हैं इन दोनों में बहुत अंतर होता है। इनका डॉक्टर प्रीफिक्स मतलब ये नॉन क्लिनिकल भी हो सकता है। आप मान लीजिए हिंदी है, हिंदी से हिंदी से बीए की, एमए की, पीएचडी की, तो आपको डॉक्टर उपाधि मिल सकती है, पर you are not a clinical, आप एडवाइस नहीं कर सकते। पर ये जो होते हैं एडवाइस कर सकते हैं। इन टेन प्लस टू के बाद ही इनको डॉक्टर प्रीफिक्स मिल जाता है, B D S, B M S, Pharm D, ठीक है। तो ये क्लिनिकल एडवाइजर होते हैं एक तरह के, ठीक है गाइस। अब सबके पावर जो है डिपेंड करते हैं, बदलते रहते हैं समय के साथ, ठीक है। कोई फिजिशियन है, कोई pharmacist है, ठीक है, कोई आयुर्वेदिक फिजिशियन है, ठीक है, तो सबका मतलब कि वैद्य है, तो कोई हकीम है, तो सबका अलग अलग रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटी है और सबका अलग अलग वर्क है। तो गाइज आज के लिए इतना ही। I hope आपको समझ में आ गया होगा डॉक्टर प्रीफिक्स को लेकर, और कंफ्यूज नहीं होने की जरूरत है। कोई भी आपको यदि कंफ्यूज करता है तो उसको इग्नोर करिए, ठीक है। और हमेशा जो है गवर्नमेंट अप्रूवल और गवर्नमेंट नोटिफिकेशन और गैजेट नोटिफिकेशन से चलिए, ठीक है गाइज। आज के लिए इतना ही। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर शेयर करिएगा। Thank you.